दोस्तों, सौ बीमारियों की एक दवाई अंबली। जी हाँ, इस अंबली से लाइफस्टाइल से जुड़ी हुई बहुत सी बीमारियां ठीक होती हैं। ये अनुभव है डॉक्टर रचना जी का। आपने कई वीडियो Technical Farming पर देखे होंगे, डॉक्टर खादर वली जी भी बताते हैं कि अंबली खाने से डायबिटीज रिवर्स होती है, थायराइड ठीक होता है, कोलेस्ट्रॉल ठीक होता है, आपका ब्लड प्रेशर लो हो हाई हो वो मेंटेन होता है, नींद न आने की समस्या हो, अगर वजन ज्यादा है तो वो कम होता है। ऐसी बहुत सी बीमारियों पर चमत्कार के रूप में काम करती है अंबली। लेकिन अब सवाल यह है कि अंबली होती क्या है और बनती कैसे है। इसके बारे में आज डॉक्टर रचना जी आपको प्रैक्टिकली बताएंगी कि ये अंबली बनती कैसे है और कैसे खाई जाती है, जिससे कि ये जो बीमारियां बताई गई हैं ये चमत्कारिक रूप से ठीक होती है। यकीन ना हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने कई वीडियो का दिया हुआ, आप वो देखिएगा, जहां प्रैक्टिकली लोगों ने बताया है कि उनके ऊपर इस अंबली ने कैसे चमत्कार किया है। अंबली ये बनी है मिलेट्स की, जैसे जिसमें मुख्य तौर पर जो डॉक्टर रचना जी बनाती हैं वो पांच तरह के मिलेट्स जो, जो डॉक्टर खादर वली जी बताते हैं, कोदरा, कुटकी, सावा, कंगनी, हरी कंगनी, ये पांच तरह के मिलेट्स हैं, उन्हीं से ये अंबली बनती है। आज डॉक्टर रचना जी लाइव आपको बताएंगे कि कैसे ये बनाई जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार डॉक्टर साहब। Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आपने बताया कि ये अंबली मिरेकल का काम करती है, आपके क्या अनुभव है पहले तो ये बताइए इस अंबली को खाने के बाद लोगों के।
इस अंबली को खाने के बाद तो लोगों का जीवन ही बदल गया। जिसको नींद नहीं आती थी नींद आ गई, जिसको हड्डियों की समस्या थी, जिसको नी रिप्लेसमेंट के लिए बोला हुआ था उनको नी रिप्लेसमेंट की जरूरत भी नहीं पड़ी। डायबिटीज तो यूं छू मंतर हो जाती, P C O D, P C thyroid कुछ भी नहीं है, सबकी टैबलेट्स भी छूट जाती हैं। ऐसे अमेजिंग रिजल्ट देखे। बल्कि सबसे पहले तो मैंने अपने ऊपर, अपने हस्बैंड के साथ अपने ऊपर भी देखा है, क्योंकि मेरे को भी हार्मोन्स के इशूज थे, मेरा प्री मोनोपोजल टाइम चल रहा है, तो उस वजह से मेरे को हॉट फ्लैशेज, नींद की प्रॉब्लम्स, मेरे घुटनों में पेन आनी शुरू हो गई, मेरे हेयर फॉल स्टार्ट हो गए। लेकिन जैसे ही मैंने इसकी फर्स्ट डाइट ली मॉर्निंग में, तो मुझे दो घंटे के अंदर अंदर मुझे नींद आ गई थी, और जिस वजह से मैं छः महीने से मैं नींद की दवाई ले रही थी, होम्योपैथिक ले रही थी, मैं टैबलेट्स भी ले रही थी। तो ये अमेजिंग रिजल्ट्स मैंने अपने ऊपर देखा कि कैसा ये चमत्कार करती है। तो जब ये मेरे को ठीक इसने कर दिया एक दिन में, और एक हफ्ते के अंदर मेरी सारी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो चुकी थी। मेरा कोई हेयर फॉल नहीं था, मेरे को कोई नी पेन नहीं था, क्योंकि मुझे लगता था कि अगर मेरी नी पेन हो रही है तो मेरे को कहीं प्रोटीन डेफिशिएंसी, कैल्शियम डेफिशिएंसी ना हो, तो मैं प्रोटीन्स के सप्लीमेंट्स भी लेने मैंने स्टार्ट कर दिए थे। और वो जा, वो जब मुझे पता चला डॉक्टर साहब, डॉक्टर खादर वली जी का जब मैंने लेक्चर सुने, उनसे मिले, तो मैंने सोचा, देखा कि ये तो सब मिथ्या है। जब फूड के अंदर ही आपको सब कुछ मिल रहा है, आयरन, प्रोटीन, कैल्शियम, फाइबर सब कुछ मिल रहा है, तो अलग से लेने की जरूरत नहीं। तो इस अकेली चीज़ ने मेरे को वो रिजल्ट दिए, ये चमत्कार है। तो ही हमारे जो है होस्ट हमें ये बता रहे हैं कि सौ बीमारियों की एक दवा अंबली। तो ये इसको बनाने का तरीका कैसे है ये मैं आपको बताती हूँ। एक जने के लिए पूरे दिन में सौ ग्राम चाहिए चाहिए तो हमने इसमें से सौ ग्राम अगर हम जब हम लेते हैं इस कटोरी में, तो अप्रॉक्सीमेटली ये हमारा सौ ग्राम के नज़दीक है। जैसे कि मैंने ये सौ ग्राम मैंने मिलेट्स लिए हैं, ये मेरे पास लिटिल मिलेट है, तो ये मैंने पहले से इसमें सोक करके रखे हुए हैं और इसी कटोरी का मैंने नाप के पंद्रह से बीस गुना पानी मैंने इसके अंदर डाला हुआ है, क्योंकि ये आपकी जितनी पतली बनेगी, जैसे कि इसमें आपको नज़र आ रहा होगा ये बिल्कुल पतली पतली है, तो उतना जल्दी हमको फास्ट रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि जितनी पतली होगी इसमें उतने अच्छे आपके माइक्रोबायोम्स भी डेवलप होंगे और हमारे स्टोमक से इंटेस्टाइन में ये जल्दी नीचे चले जाएगी।
यानी कि एक आदमी के लिए सौ ग्राम एक दिन में चाहिए तीन टाइम खाने के लिए। तो सौ ग्राम आपने मिलेट्स लिए, उसमें बीस गुना, पंद्रह से बीस गुना पानी डाल दिया, आप बीस गुना डालते हैं।
पा, पानी डाल के, हाँ,
और इसके बाद इसको कितने देर भिगोना है?
सात सात आठ घंटे हम इसको भिगो के रखते हैं। फिर इसको हम पकने के लिए रख देते हैं। जैसे कि अभी मौसम ठंडा है, मिट्टी की हांडी भी ठंडी और पानी भी ठंडा है, तो पाँच मिनट के लिए इसको हम थोड़ा सा तेज फ्लेम पे रखते हैं यूँ ढक के। पाँच मिनट के बाद इसको हम थोड़ा सा ढक्कन यूँ हटा के और लो फ्लेम कर देते हैं पैंतालीस मिनट के लिए। तो धीरे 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 ये पक जाती है और ये इस तरीके की हो जाएगी बिल्कुल। ताकि हाँ बिल्कुल, इसको जब आप ऐसे लेते हो इस तरीके से अनाज, तो एक बार इसको हल्के हाथों से पानी डाल के हम धोएंगे और चाय छलनी से हम छान लेंगे, क्योंकि ये देखो कितने बारीक है, ये तो नहीं तो हाथ से निकल जाएंगे।
धोना भी है इसको,
और फिर एक वॉश ही करना है बस सॉफ्ट हाथों से, और फिर इसको हम इसमें हम भिगो देंगे। जैसे आप ये देख रहे हो कि इसमें भीगा हुआ है ये,
और आपने बताया कि उबालते वक्त ढक्कन थोड़ा खुला रखना है।
हाँ थोड़ा सा, ताकि इसकी झाग जब बनती है तो फिर बाहर सारा कुछ ये निकल जाएगा। तो जब हल्के ढक्कन पे ये ऐसे रहेगा तो इसकी झाग बाहर नहीं निकलेगी और धीरे धीरे ये बनता रहेगा। फिर ये पैंतालीस मिनट तक आप इसको लो फ्लेम पे रखोगे और फिर आपने फ्लेम ऑफ कर देनी है टाइम देख के। तब इसको आप ढक देना और दो से तीन घंटे में ये ठंडा हो जाएगा। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब आपने क्या करना है, ये एग्जाम्पल मैं यहाँ का लेती हूँ कि जैसे ये बन के ठंडा हो गया हमारे पास, तो उसके ऊपर हमने ये बिल्कुल चीज़ क्लोथ लेना, पतला सा कपड़ा, और इसके मुंह पे हमने इस तरीके से इसको बांध देना है और ओवरनाइट हमने इसको छोड़ देना है ताकि सारी रात इसके अंदर ऑक्सीजन का एरिएशन हो सके, ऊपर से भी और यहाँ मिट्टी के पोर से भी, और ये आपकी जो अंबली सुबह तक रेडी हो जाएगी।
ये आपने मिट्टी की हांडी क्यों ली है?
हम मिट्टी की हांडी में इसलिए बना रहे हैं ताकि मिट्टी के अपने भी न्यूट्रिशन क्वालिटी होती है, वो भी इसके अंदर ऐड होती है, और ये बन फर्मेंटेड भी इसी में ही होगी। और फर्मेंटेड भी किस लिए होगी, क्योंकि जो ऑक्सीजन का एरिएशन है वो हमारे स्टील के बर्तन में नहीं होता, वो हमारे मिट्टी के बर्तन से ही होता है। इसके अंदर बहुत छोटे छोटे पोर्स होते हैं, उससे ऑक्सीजन का एरिएशन होता है और ऊपर से भी होता है जो हम कपड़ा बांधते हैं, इसलिए वो ढक्कन भी हम हटवा देते हैं। हाँ, एक चीज़ मैं और बताऊँ, जब ये पकती है, इसको बनाने के लिए जब हम रखते हैं तो इसमें हम कोई भी मसाला, नमक वगैरह ऐड नहीं करेंगे, जैसा भिगोया एज it is ही इसको बनाना है, ताकि इसके अंदर माइक्रोबायोम्स डेवलप हो पाए, अदरवाइज ऐसा नहीं होगा।
तो मतलब सुबह भिगोना है। अगर शेड्यूल की बात करें तो सुबह भिगो दिया और उसके बाद शाम को उबाला और सुबह तक ऐसे रख दिया।
शाम को बनाना
अब खाना कैसे है?
हम कैसे खाते हैं, मैं अपना फॉर्मूला बताती हूँ। मैं कटोरा भर के जैसे अमली लिए, ये तो बहुत छोटा है, बड़ा कटोरा भर के मैं अमली लेती हूँ, साथ में मैं कटोरी में अपना दाल सब्जी वगैरह रखती हूँ, क्योंकि अगर मुझे मिक्स करना पड़ा, मुझे अगर अर्जेंट कोई काम आ गया तो मुझे छोड़नी पड़ेगी और पाँच मिनट के अंदर अंदर इसको ख़त्म करना कंपलसरी, अदरवाइज माइक्रोबायोम्स इसके किल हो जाएंगे।
तो आप अगर फटाफट पाँच मिनट में ख़त्म कर सकते हो तो इसमें ऐड करो और खाओ और ख़त्म करो। अगर आपको लगता है कि मैं जल्दी नहीं खा पाऊंगी या जल्दी नहीं खा पाऊंगा, दस मिनट लग जाएंगे, तो आप इसको अलग से इसको कटोरे से मुंह लगा के पीते रहो और साथ में टेस्ट के लिए दाल सब्जी आप खाते रहो। ये दोनों मेथड हैं।
नमक डाल डालना पड़ता है, डालना चाहिए नमक?
हाँ हाँ बिल्कुल, दाल सब्जी में तो नमक ही होता है। बनने के बाद खाने के टाइम आप डालो ना, नमक डालो, उसमें दही डालो, उसमें आप फ्रूट्स भी डाल सकते हो, मीठा भी डाल सकते हो, दाल सब्जी चॉइस। अंबली बनाने के बहुत तरीके हैं, वो तो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इसको शेक में कैसे तब्दील करते हो, आप इसकी चाट बना के कैसे खाते हो। लेकिन जिससे हमारे पेशेंट्स ठीक होते हैं, जिस फॉर्मूले से, जिससे मैं ठीक हुई हूँ, मेरे हस्बैंड ठीक हुए हैं, मैं उसी फॉर्मूले को आपके सामने आज रिप्रेजेंट कर रही हूँ कि हमारा फॉर्मूला यही है कि हम मिलेट्स को साबुत ही भिगोते हैं, कोई उसको क्रैक नहीं करते, आटा नहीं बनाते हैं। इस तरीके से उसको हम बिल्कुल खिचड़ी टाइप बना के खा लेते हैं, जैसे दाल चावल होते हैं, टेस्ट आता है हमको इस तरीके से।
तो ये कितने दिन में कितनी बार खानी चाहिए, क्या शेड्यूल है?
अगर कोई परेशान है, कोई बीमार है, तो उसको ढाई से तीन महीने स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। अगर कोई शुरू से ही दो टाइम खाना खाता है, उसको तीसरे टाइम भूख नहीं लगती तो वो दो टाइम खा ले। अगर किसी को तीनों टाइम भूख लगती है, उसके एपेटाइट के अकॉर्डिंग उसका काम कैसा है, तो वो तीन टाइम भी ले सकता है। हाँ, लेकिन जो लास्ट मील शाम का होता है वो छः बजे से पहले पहले हमारा हो जाना चाहिए, सूर्य अस्त होने से पहले पहले, नहीं तो बाद में इंसुलिन हमारे जो है ना वो वीक हो जाते हैं, ये लगाओ कि वो स्लो काम करते हैं, तो वो डाइजेशन उस तरीके से प्रॉपर हो नहीं पाता है। तो सोने से हमको ढाई से तीन घंटा पहले पहले इसको हमको कंज्यूम करना कंपलसरी है। तो ये आपका मील है और इसके साथ आप खाना खाने से पंद्रह बीस मिनट पहले सैलड खा लो। ये
सलाद खा सकते हैं तो उसके रिजल्ट और अच्छे आएंगे।
यस
अब बात करते हैं बीमारियों की। जैसे आपने बताया कि सौ बीमारियों की एक दवाई ये मिलेट्स की अंबली।
यस
तो अब ये बीमारी मान लीजिए किसी को डायबिटीज़ है या कोलेस्ट्रॉल है या थायराइड है, तो वो इन तीन तरीके से खाए। छोड़ना क्या है ये जब खाना शुरू करे, अगर कोई बीमार है तो कैसे ठीक हो?
इसमें परहेज ये है, आपको गेहूं, चावल, गन्ने से बने बना हुआ कोई भी मीठा उत्पाद वो नहीं लेना है। आपको टी, कॉफ़ी, रिफाइंड एंड आपको प्लास्टिक छोड़ना पड़ेगा। प्लास्टिक के बैग्स में कुछ भी जो आता है खाने के लिए, पीने के लिए, और आपका जितना भी बाहर का पैक्ड फूड है, प्रोसेस्ड फूड है, ये आपको इंटेक नहीं करना। जितने भी आपके जूस आते हैं वो सारा शुगर है और उसके अंदर फ्लेवर्ड होता है और कुछ भी नहीं होता। ये सब हमको अवॉइड करना है। सिंपली बात में कहा जाए, आपको होम कुक्ड फूड ही चाहिए विद मिलेट्स। आपका स्टेपल फूड ये होना चाहिए और बाकी आपका रॉ फूड इंक्लूड होना चाहिए, दाल सब्जी, उसमें आपका सैलड्स भी, उसमें आपका फ्रूट्स भी, एक प्रॉपर डाइट चार्ट बनता है कि आपको कौन से टाइम पे क्या चीज़ खानी चाहिए।
आपने बताया कि इसके साथ कुछ काढ़े भी होते हैं नेचुरल, वो क्या होते हैं जो ज़्यादा फायदा करते हैं?
काढ़े काढ़े हर प्रॉब्लम के साथ अलग अलग काढ़े होते हैं। जैसे मैं अगर अपनी बात करूँ, मुझे अपने हार्मोन्स के ऊपर काम करना है, क्योंकि हार्मोन्स ज़्यादातर मैं देखती हूँ लेडीज़ के सबके डिस्टर्ब हो रहे हैं, जिसमें लेडीज़ को thyroid, P C O D, P C O S and other hormone issues, जैसे किसी का प्री मोनोपोजल टाइम चल रहा है और मोनोपोजल टाइम चल रहा है, तो उसमें काढ़े जो हैं हमारे इमली का काढ़ा, हमारा करंज का काढ़ा, कंगी का काढ़ा, गिलोय का, सहजन का काढ़ा, ये सभी काढ़े हमारे होते हैं। और जो डायबिटीज़ के वो काढ़े अलग हैं। ऐसे जिसको जो जो अलग अलग इशू है सबके काढ़े अलग अलग होते हैं, सेम किसी का नहीं होता।
सुबह से शाम तक क्या फॉलो करें मोटा मोटी अगर उसको इससे लाभ लेना है तो?
हाँ, ये मैं आपको बताती हूँ कि सवेरे सबसे पहले उठ के हमको डेढ़ से दो लीटर पानी खाली पेट धीरे धीरे पी लेना चाहिए। जैसे हम उठे हैं सुबह दो गिलास एक बार पी लिए, फिर आधे घंटे में फिर एक गिलास पी लिया, आधे घंटे में फिर एक गिलास पी लिया, इस तरीके से हमारा डेढ़ से दो लीटर हो जाता है डेढ़ से एक डेढ़ घंटे में। तो उसके बाद क्या होता है, आपने काढ़ा पी लिया, जो हमने काढ़ा बनाया है, काढ़ा पी के आधे घंटे के बाद आप ये अंबली ले लो, जितना आपको भूख लगती है उसके साथ आप सब्जी वगैरह सब ऐड करके ले लो। और दो घंटे के बाद आप कोई भी फ्रूट खा सकते हो एक तरीके का, जैसे सात दिन तो सात तरीके के अलग अलग फ्रूट, हम कोई भी फ्रूट मिक्स नहीं करेंगे, जैसे कोई भी अनाज हम मिक्स नहीं करते, सिंगल ही बनाएंगे। अगर आज मैंने लिटिल बनाया तो आज मुझे सारा दिन फिर लिटिल ही खाना है, आज मुझे अदर अनाज नहीं खाना। सेम पैटर्न हमारा फ्रूट्स का भी है कि आज अगर मुझे बनाना खाया है तो मेरा अगर दोबारा फ्रूट खाने का मन है तो मैं बनाना ही खाऊंगी, ये नहीं कि उसमें चीज़ें और सा हमने ज़्यादा मिक्स कर दी हैं। इस तरीके से फिर जब फ्रूट्स का आप खा लोगे दो घंटे के बाद तो आपका एक से डेढ़ दो बजे के करीब आपका लंच का टाइम होगा। तो लंच से पंद्रह बीस मिनट पहले आपको एक स्मॉल प्लेट सैलड की खानी है जो सीजनली आपके पास अवेलेबल हो आपका लोकल एरिया में। उसके बाद आप फिर से ये अम्बली लो और फिर शाम को आपका दो ढाई घंटे के बाद आपको लगेगा कि कुछ थोड़ा सा, क्योंकि लोगों को अब थोड़ा ठंडा मौसम है, उनको चाय का भी लगेगा कि हमको थोड़ी चाय लेनी चाहिए, मौसम ठंडा हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, कोडो हस्क टी या नाइजर टी, उसमें दोनों में से कोई एक चाय आप बना के पी लो चार साढ़े चार बजे। उसके साथ आप भुना चना भी खा सकते हो, उसके साथ आप ड्राई रोस्टेड मखाना भी खा सकते हो। और फिर आगे आपका शाम का टाइम, तो खाना खाना है तो आपको छः साढ़े छः बजे तक आपको खाना जो ख़त्म करना है उसे आधा घंटा पहले आपको काढ़ा पी लेना, फिर आप अपना ये मील ले लो। ये स्ट्रिक्टली फॉलो करवा रही हूँ मैं उनको जिनको समस्या है, जिनको अपनी चीज़ें ठीक करनी है, स्ट्रिक्टली फॉलो करने के लिए उनका डाइट चार्ट है ये। बाकी जो लोग हेल्दी हैं उनका डाइट चार्ट उनके हिसाब से अलग बनता है, जैसा उनका प्रोफेशन है, जैसा उनका लाइफस्टाइल है। और उसमें हाँ वॉकिंग जरूर करनी है, सवा घंटा वॉकिंग कंपलसरी है, ताकि इसका जो भी आपका कार्बोहाइड्रेट है, जो आपका ग्लूकोज है, वो आपका बर्न होना जरूरी है। ये नहीं है कि हमने ये खा लिया हम लेट गए और सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, ऐसा नहीं है। इसमें वॉकिंग, आपका जो एक्सरसाइज है वो एडिशनल है, ये सारा आपको अलग से रिजल्ट देगा, ये जरूरी कंपलसरी है।
ये उनके लिए है जो बीमार, कुछ बीमारियां हो गई हैं, तो वो अगर इस तरह से फॉलो करेंगे तो ये मिलेट्स की अंबली उनको रिवर्स कर देगी बीमारियों को। ये आपका अनुभव है।
हाँ, और जो बीमार नहीं है मैं उनके लिए यही मैसेज देना चाहती हूँ, जितनी भी हमारी ये जंग यंग जनरेशन है या जिनको टाइम ही नहीं है अपने लाइफ में कि हम प्रॉपर टाइम से ये अपना डाइट फॉलो करें, कम से कम वो एक टाइम अमली ज़रूर लें। कि अगर आप सुबह सुबह भागे भागे जा रहे हो अपना, तो घर में अगर आपको आपके घर में किसी ने बना के रखा हुआ है तो आप नाश्ते की जगह फटाफट इसको अमली को पी गए, तो इसको शेक में स्मूदी में बना के पी गए, आपने अगर दाल सब्जी के साथ खाना वैसे ले गए तो दो चार घंटे तो आपको वैसे ही भूख नहीं लगेगी, आपको न्यूट्रिशन भी मिल जाएगा। उसके बाद आपका लंच ब्रेक वगैरह होता है तो आप उसमें दाल सब्जी ज़्यादा ऐड करो, आप रॉ फूड ऐड करो, है ना। शाम के टाइम आप वो चाय अपने घर से बना के ले जा सकते हो, वो जो बॉटल में है घर से कैरी करके ले जाओ तो आप वो पी लो, कैफीन से भी आप दूर रहोगे।
जिनको लाइफस्टाइल डिजीज है, दूध का क्या करना है? दूध लेना है या मतलब डेयरी प्रोडक्ट लेने हैं कि नहीं लेना?
देखो, अगर कोई वीगन है तो वो तो डेयरी प्रोडक्ट्स बिल्कुल भी नहीं लेते हैं, वो प्लांट बेस्ड मिल्क ले सकते हैं, जैसे कोकोनट हो गया, आलमंड हो गया, कैशू मिल्क हो गया। आपके मिलेट्स के मिल्क भी बनते हैं, रागी का या इन सब के भी बनते हैं, ये इन सब का मिल्क बन जाता है जो वीगन है। और जो वीगन नहीं है वो डेयरी प्रोडक्ट्स में आप पनीर नहीं ले सकते, दूध नहीं ले सकते, उसकी जगह आप बटर मिल्क ले सकते हो, कर्ड ले सकते हो, क्योंकि वो फर्मेंट हो जाता है, उसमें लैक्टोबैसिलस आ जाते हैं, तो उस वजह से जो दूध के साइड इफेक्ट्स जो स्टेरॉइड्स है वो उसके किल हो जाते हैं, तो वो दही हमारे लिए फ़ायदेमंद है। और ये हमारे गट Health के लिए भी मजबूत हमको करता है, उसमें भी माइक्रोबन्स हमारे डेवलप्ड होते हैं। तो जो दही है वो हमारा सिम्बायोटिक रिलेशन में आता है, प्रीबायोटिक एंड प्रोबायोटिक का कॉम्बिनेशन आता है उसमें।
मतलब दही और लस्सी ले सकते हैं, दूध paneer को अवॉइड करना है जिनको ये बीमारियां लाइफस्टाइल से जुड़ी हैं।
Yes yes definitely definitely
तो शर्तिया तौर पर अंबली जिस तरीके से आपने बताया लाभ देगी।
yes, hundred percent. ये हमारे अपने तजुर्बे और रिजल्ट्स हमारा प्रैक्टिकल है इतने दिन का।
तो दोस्तों, जैसा डॉक्टर रचना जी ने बताया कि ये प्रैक्टिकल अनुभव है, अंबली खाने से लोगों की बीमारियां ठीक हो रही हैं जैसा बताया, और विशेषकर डायबिटीज में तो बहुत गजब के रिजल्ट आ रहे हैं। ये लोगों के अनुभव हैं और इसके वीडियो भी हमने डाले हुए हैं, और अधिक जानकारी के लिए हमने नंबर दिया, आप बात कर सकते हैं। तो ये थी मिलेट्स की अंबली, इसे आप एक बार ट्राई जरूर करें और अगर रिजल्ट किसी के अच्छे आए हैं तो वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ताकि दूसरे लोगों को भी जानकारी हो। जुड़े रहे Technical Farming से। नमस्कार, जय हिंद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।